बिहार में क्राइम कंट्रोल को हाइटेक करने के लिए मुखमतिनी 30 कुमार ने 13 वर्षपूर 20 मैं 2011 को नदी थाना का निर्मान करवाया था पटना के मौजीपूर में नदी थाना सापित है और लेकिन गंगा का जलस्तर जिस तरह से बर रहा है नदी थाना की क्या इसिती है वह हम आपको दिखा रहा है हम नदी थाना परसर में है और पीछे जो आप देख सकते हैं नदी थाना का बोर्ड है वहाँ पर बैठकी रहती ह है लोगों से मिलने के लिए थाना ना पूलिस कर्मी कूर्सि लगा हुआ है लेकिन वह सारी कवसिया वह नदी थाना का आप बहुत दूप चुका है यह जो जब की गई बाइकें हैं जो ecc जब की गई थाने की गारियां है और यह इसी तरह रखा हुआ था और से यह पानी में डूब चुके हैं यह जो जिस जगह पर हम खरे हैं यह रास्ता है आगे गंगा नदी का घाट है वो पूरा जलमगल हो चुका है आगे कई घर है घरों में पानी घो चुके हैं इधर भी कहा जाए तो 200 से अधी की अभा कि गई गारियां है और सभी गारियां और नदी में समाहित हो गई है हलाकि पुलिस कर्मी मसले पर कुछ बोलने को तयार नहीं है उन्हों ने कहा कि हम लोग इसमें कर भी क्या सकते हैं गंगा नदीका की नारे में है और गंगा नदीका जलस स्टर बढ़ने से हमेशा यहीं सिति बनी रहती है हलाकि 2016 के बाद जो इस वार बार की देखने को मिर रही है 2016 में जो खत्रे का निशानने से लगभग पचास पॉइंट बावन प्रकिसते पचास पॉइंट बावन मीटर था जो इस वार महाज एक फीट कम रहा है अगर एक फीट की बहुत्री हो तो 2016 के वाली सिति देखने को मिल सकती है 2016 के बाद गंगा का भयाबा सिति इस वार देखने को मिल रहा है और नदी थाना की जो गारियां है वह पूरी तर डूब चुके है नदी थाना परसर का जो उपरी हिस्सा है जहां पर थाना ध्याच और जो मुख कारियाल है अगर एक फीट पानी बरता है तो पूरा थाना में नदी में तब्दील हो जाएगा करना परसर नदी में तब्दील हो जहता है कि जो पूर जो का पी बीड़ी हो रही है घंगा नदी का जल अस्तर दिन पड़ती दिन बढ़ते जा रहा है जिससे हमारी जो कल का जो पानी अस्तर था कुछ कम था आज उससे और अधिक भारी मातरा में बिर्दी हो रही है जिससे हमारे थाने में माल खाना में सुरच्चित सारे समान नश्ट होते जा रहे हैं और दूसरी है कि हम लोग के अंदर भी भै हो रहा है कि अगर उपर तक पानी चला जाएगा तो यहां जान माल की छती ज्यादा होगी जबत की गाड़िया डूबी हुए जिसका लिखेत आवेदन हम लोग बरिये को दे चुके हैं कि माल खाने में रखे समान को अच्छे अस्थानों पर सुरच्चित पहुंचाया जाए अभी तो फिलाल हम लोग अपने तरब से इसे दहने के लिए हम लोग ये जो ताड़ होता है उसके तहद हम लोग उसको बांध करके रखे हैं सारे बाई को एक दूसरे की अथी से कनेक्शन करके रखे हैं कि ज्यादा भी भारी मात्रा में भी पानी आए तो थोड़ा जो पुलिस के लिए बरिचुणावती होती है और उसे सुरच्षित रखना है और जिस तरह से सभी गारिया जो है नदी में तब्दील हो चुकी है उन्हों बताया कि इस तार से बांध कर किसी तरह इसे सुरच्षित रख रहे हैं लेकिन जलस्तरबर राइस को लेकर हम लोग बरिया दिकार्यों को भी सुचना दिये हैं पर्मानन सिंग एबिपनुद पत्ना